Chopra education channel NEET की प्रिपरेशन करने वाले स्टूडेंट के लिए तो यूजफुल है ही, साथ में उन स्टूडेंट के लिए बड़ा ही लाभदायक है जो एमबीबीएस की स्टडी कर रहे हैं या फिर जिन्होंने एमबीबीएस कंप्लीट कर लिया है। एमबीबीएस कर रहे स्टूडेंट के लिए मैं समय समय पर important books, exam schedule, exam pattern इत्यादि के वीडियो बनाता रहता हूँ। आज ये ऐसा ही वीडियो बना रहा हूँ जो नीट की तैयारी कर रहे स्टूडेंट और जिन्होंने एमबीबीएस कर लिया है, इन दोनों स्टूडेंट के लिए लाभदायक रहेगा, क्योंकि काफ़ी सारे नीट एस्पिरेंट कमेंट्स करके कहते रहते हैं कि अगर हमें AFMC नहीं मिला तो क्या हम आर्मी, नेवी, एयरफोर्स या फिर Indian Army में डॉक्टर बन सकते हैं क्या। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आपका सपना अगर भारतीय सेना में डॉक्टर बनकर लोगों की सेवा करना है तो आप दो तरीके से Indian Army में डॉक्टर बन सकते हैं। एक तरीका तो यह है कि आपका सिलेक्शन AFMC यानी armoured forces medical college Pune में होकर वहां से आप एमबीबीएस करें और आर्मी में डॉक्टर बन सकते हैं। मगर अगर आपका सिलेक्शन किसी कारणवश AFMC में नहीं हो पाया है तो आप किसी अन्य मेडिकल कॉलेज से एमबीबीएस करके भी सेना में डॉक्टर बन सकते हैं। आपके पास एमबीबीएस की डिग्री होनी चाहिए, चाहे आपने एमबीबीएस गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज से किया हो या फिर प्राइवेट मेडिकल से कॉलेज से किया हो या फिर एब्रोड से किया हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। हर साल आर्मड फोर्सेज मेडिकल सर्विसेज द्वारा 300-400 डॉक्टर्स के लिए वैकेंसी निकाली जाती है। अगर आपका एमबीबीएस कंप्लीट हो चुका है और इंटर्नशिप कंप्लीट हो चुकी है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये साल में एक बार जुलाई में वैकेंसी निकाली जाती है। इस बार ये वैकेंसी निकल चुकी है। प्रीवियस ईयर में भी जब ये वैकेंसी निकली थी तब मैंने वीडियो बना के बता दिया था। तो आइए मैं आपको ये यहाँ पूरा प्रोसेस बता देता हूँ कि अगर आपका एमबीबीएस और इंटर्नशिप कंप्लीट हो गया है तो आप आर्मी में डॉक्टर के लिए कैसे अप्लाई करेंगे और इसके लिए क्या एलिजिबिलिटी रहना चाहिए। तो सबसे पहले आप आर्मड फोर्सेज मेडिकल सर्विसेज की website www.amcsscentry.gov.in पर विजिट करना है। इसके बाद इसमें जैसे ही आप विजिट करेंगे, राइट साइड में advertisement for board New Delhi 17/7/2020 का ये आपको नोटिस मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे ये नोटिस डाउनलोड हो जाता है। इसमें लिखा है एप्लीकेशन स्टार्ट की जो डेट है वो 18 जुलाई 2020 है और इसके बाद में 16 अगस्त 2020 क्लोजिंग डेट है। क्वालिफिकेशन की बात करें तो एमबीबीएस पास होना चाहिए और एमबीबीएस के लास्ट ईयर के जो दो पार्ट हैं, पार्ट वन और पार्ट टू हैं, वो दो बार यानी दो ही चांस में पास होने चाहिए। अगर कोई स्टूडेंट एमबीबीएस थर्ड ईयर की एग्जाम में जो पार्ट वन और पार्ट टू है दो बार से दो बार फेल हो जाता है, तीसरी बार में पास करता है तो वो इसके लिए एलिजिबल नहीं है। इसके बाद स्टेट मेडिकल काउंसिल और एमसीआई से रजिस्टर्ड होना चाहिए। पीजी डिग्री और डिप्लोमा होल्डर भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके साथ इसमें कंडीशन ये भी है कि 30 जून 2020 तक जिसका इंटर्नशिप कंप्लीट हो गया है वो इसके लिए एलिजिबल हैं। अब बात करें इसमें हम एज लिमिट की, तो इसमें 31 दिसंबर 2020 को 45 इयर्स कंप्लीट होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। इसके बाद में वैकेंसी 300 वैकेंसी, इसमें 270 वैकेंसी मेल कैंडिडेट के लिए हैं और 30 वैकेंसी इसमें फीमेल कैंडिडेट के लिए हैं। इसमें जो इंटरव्यू का जगह रहेगा वो दिल्ली रहेगा और इसमें जो इसका शेड्यूल और इंटरव्यू की जगह रहेगी वो आर्मी हॉस्पिटल, जो आरआर हॉस्पिटल है दिल्ली कैंट में, वहां रहेगा और 31 अगस्त 2020 या इसके बाद भी इसका इंटरव्यू का डेट हो सकता है। इसमें इसमें जो सिलेक्शन का मेथड है वो इंटरव्यू रहेगा। इसमें इंटरव्यू के बाद में इसमें आपका फिजिकल और मेडिकल स्टैंडर्ड ये टेस्ट भी लिया जाएगा। इंटरव्यू में जो एलिजिबल कैंडिडेट होंगे उनकी मेरिट तैयार की जाएगी, उसके बाद ही इसमें सिलेक्शन लिया जाएगा। इसमें जो इंटरव्यू होगा वो army hospital R Delhi cantt में होगा। इसमें इसके बाद में इसमें जो फिजिकल के लिए बोर्ड गठित किया जाएगा, मेडिकल के लिए बोर्ड गठित किया जाएगा और वो ही आपको फिट का सर्टिफिकेट देगा। उसके बाद में जो सिलेक्शन का मेरिट लिस्ट बनेगा वो इंटरव्यू के बेसिस पे बनेगा। इसमें सेपरेट मेरिट लिस्ट बनेगा, बॉयज कैंडिडेट के लिए अलग से होगा, गर्ल्स कैंडिडेट के लिए इसमें अलग से मेरिट होगा। इसमें अगर किसी कैंडिडेट के पास एनसीसी का सर्टिफिकेट है तो उसको ए सर्टिफिकेट के लिए दो मार्क्स मिलेंगे, बी के लिए तीन मार्क्स और सी सर्टिफिकेट के लिए पांच मार्क्स इसमें अलग से मिलेंगे। इसमें जो मेडिकल ऑफिसर है आर्मड फोर्सेज मेडिकल सर्विसेज में, इसमें आर्मी, नेवी, एयरफोर्स में भी ड्यूटी दी जा सकती है, उसको कंट्री में भी दी जा सकती है और एब्रोड में भी ड्यूटी पे इसको लगाया जाता है। इसके बाद में हम इसकी पे स्केल की बात करें तो ज्वाइनिंग के टाइम पर 97,000 पर मंथ पे रहेगी, जिसमें बेसिक पे 61,300 होगी, एमएसपी इसमें 15,500 रहेगी। इसके साथ में एचआरए रहेगा, एनपीए रहेगा और ट्रांसपोर्ट अलाउंस के साथ साथ डीए भी रहेगा इसमें। इसके अलावा 60 डेज की अर्नड लीव और 20 डेज का कैजुअल लीव एक साल के लिए मिलता है इसमें। इसके अलावा और काफ़ी सारी फैसिलिटी मिलती हैं और काफ़ी सारे अलाउंस वगैरह, कैंटीन फैसिलिटी वगैरह काफ़ी सारी इसमें मिलती हैं। प्रमोशन की बात करें इसमें तो स्टार्टिंग में कैप्टन रैंक दी जाती है डॉक्टर को और उसके बाद समय समय पर प्रमोशन होता रहता है, यानी कि चार साल बाद मेजर और ग्यारह साल बाद में लेफ्टिनेंट कर्नल तक इसमें प्रमोशन होता है। इसके बाद में जो colonel, brigadier, major general, lieutenant general, ये सारा बाई सिलेक्शन पर इसमें आगे होता है। इसमें आगे पीजी कोर्स के लिए भी प्रोविजन है। अगर पीसी परमानेंट कमीशन ऑफिसर के पोस्ट पर हैं तो इसमें टाइम दिया गया है, उसी के अनुसार आप पीजी कर सकते हैं। एसएससी में आप भर्ती होते हैं, जैसे एमबीबीएस शॉर्ट कमीशन पर भर्ती होते हैं तो उसमें भी अलग अलग टाइम पर आपको पीजी के लिए मौका दिया जाता है। इसमें इसमें अप्लाई के लिए आपको क्या करना है, अप्लाई के लिए इसकी वेबसाइट पर जाना है। जो मैंने आपको वेबसाइट बताई है उसकी वेबसाइट पर जाना है। लेफ्ट साइड में home, new registration, confirm registration, login का ऑप्शन है, आपने न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है, उसमें सारी डिटेल फिल करनी है और इसके बाद कंफर्म रजिस्ट्रेशन करना है, लॉगिन करके फॉर्म को फिल कर देना है और उसका लास्ट में आपने प्रिंट आउट ले लेना है। इसके बाद में अगर हम बात करें कि इसमें आपको फॉर्म फिलिंग के टाइम में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता है, इसके बाद में डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के टाइम में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता है, तो इसमें सारे ये डॉक्यूमेंट्स दिए गए हैं। इसमें आपको टेंथ की मार्कशीट चाहिए, आधार कार्ड चाहिए, परमानेंट मेडिकल रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट चाहिए, इंटर्नशिप कंप्लीशन सर्टिफिकेट चाहिए, एमबीबीएस डिग्री सर्टिफिकेट चाहिए, पीजी डिग्री अगर डिप्लोमा है तो वो भी चाहिए। इसके बाद में फाइनल एमबीबीएस का पार्ट वन, पार्ट टू का अटेम्प्ट सर्टिफिकेट चाहिए इसमें। इसके बाद में एनओसी चाहिए और एनसीसी सर्टिफिकेट अगर आप इसके लिए एप्लीकेबल हैं तो होना चाहिए। इसके बाद में अगर आपने एमबीबीएस अब्रॉड से कर रखा है तो एनबीई का एग्जामिनेशन सर्टिफिकेट चाहिए इसमें। अगर आपने अब्रॉड से एमबीबीएस कर रखा है तो पासपोर्ट भी चाहिए इसमें। इसके बाद में दस पासपोर्ट साइज के फोटोग्राफ चाहिए, फोटो आइडेंटिटी प्रूफ चाहिए, एड्रेस प्रूफ चाहिए। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको वेरिफिकेशन और इसमें फॉर्म फिलिंग के टाइम में चाहिए। तो अगर आपने एमबीबीएस कंप्लीट कर लिया है, इंटर्नशिप भी कर ली है, तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप नीट की एग्जाम दे रहे हैं तो आपको इसका एक ये नॉलेज होना चाहिए कि मैं ये दूसरे तरीके से भी आर्मी में एज ए डॉक्टर सर्विस कर सकता हूं अगर मेरा AFMC में सिलेक्शन नहीं होता है तो। तो ये जानकारी थी इसके बारे में। बाकी जानकारी अपडेट के साथ में फिर नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मिलेंगे। तब तक के लिए मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।